आज के वीडियो टिटोरियल में जो टॉपिक डिसकास होगा वो है क्रामर्स रूल उसके लिए मैंने क्वेश्चन लिया है तो हम इसको सॉल्ट कर लेते हैं सबसे पहले हम एक्वेश्चन को मैट्रिक्स फॉर्म में कनवर्ट कर लेंगे जो गिवन एक्वेश्चन ले लेंगे फर्स्ट एक्वेश्चन के कॉफेश्चन हैं मारे पास X को कॉफेश्चन है 1 Y को कॉफेश्चन है 2 और Z को कॉफेश्चन है 3 इसी तरह सेकिंड एक्वेश्चन का X को कॉफेश्चन है 3 y को कॉफिशन कुछ भी नहीं है तो हम 0 ले लेंगे कुछ भी नहीं है तो 1 ले लेंगे अगर ये y की y भी ना होता तो हम यहाँ पे 0 लेते लेकिन यहाँ पे एक y है तो इसका मतलब है कि 1 हम लेंगे और z के साथ है minus 3 third equation के कॉफिशन से minus 3 4 और 7 यह हमारे पास matrix बन गया अब हमने determinant find करना है determinant क्यों find करना है क्योंकि हमें यह चेक करना है कि जो given equation है उसका solution possible है या नहीं वो कैसे पता चलेगा कि अगर हम इस matrix का determined find करेंगे तो उसकी जो answer आएगा अगर वो 0 आता है तो इसका मतलब है कि इस equation इन equations का solution possible नहीं है लेकिन 0 के इलावा कोई value आती है तो मतलब कि हम इसका solution find कर सकते हैं तो हम सबसे पहले determinant find कर लेते हैं define करेंगे define करने के लिए first row पहली value का find करेंगे तो first row first row और first column के से 1 लेंगे क्योंकि ये पहली value है और इस row को और इस column को छोड़ के ये जो values हैं हम ये ले लेंगे 1, 4, minus 3, 7 minus second value value के साथ minus आता है 2 पहले x की value 1 थी y की value 2 है तो 2 ले लेंगे अब इस row को क्योंकि यहां पर से हमने 2 लिया है तो इस row को और इस column को छोड़ के जो values होंगी वो ले लेंगे which is minus 3, minus 3, minus 3, 7 और last पहली जो equation है उसको plus के साथ लिखते है plus 3 है 3 है तो ये row और ये column को छोड़ के जो values होंगी वो ले लेंगे 3, minus 3, 1, और 4 अम इसको सॉल्ट कर लेंगे 1, 7, 1 को multiply करेंगे तो 7, minus 4, into 3, 12 और ये 3 का जो sign है ये साथ आ जाएगा minus 2, 7, 3, 21 minus, और 3, 3, 9 और minus minus का sign plus हो गया plus 3, 4, 3, 12 minus, और 3, 1, 3 और इसका sign minus के साथ में आ जाएगा तो इसको solve, इन सब equations को solve करेंगे तो D के value हमारे पास आजाएगी 40 determinant के value 40 आगी तो अब इससे ये तो confirm हो गया कि इसका solution possible है तो हमने अब क्या find करना है X, Y और Z की values find करनी है हम लिख लेते हैं to find values of X, Y and Z X की value find करने के लिए हमारे पास जो formula होगा वो है DX over determinant of D यह हम determinant लेंगे Y की value find करने के लिए D, Y का determinant और D और Z की value find करने के लिए D, Z determinant over D तो हमारे पास D की values हैं हमें D, X, D, Y और D, Z फाइंड करने हैं तो वो find करने के लिए to find D, X D, X find करने के लिए हमारे पास जो matrix है already जो हमने matrix बनाया है उसके first column के elements को हटा के उसके जगा हम equation के बाद वली जो values हैं वो लिख देंगे हमने X find करना है तो यह जो X हली equation एक्स वला couple है इसको हम हटा देंगे और इसके जगा यह वली values ले लेंगे जब हम D, Y find करेंगे तो हम second वली जो Y का column है वो हटा देंगे और उसके जगा equation के बाद की values लेंगे और जब हम D, Z find करेंगे तो z वली जो column है उसको हटा के equal के बाद की values लेख लेंगे तो हम पहले dx फाइंड कर लेते हैं तो dx फाइंड करने के लिए जो first color column है इसके जगा ये वली values ले ले लेंगे ये values हैं हमने dx फाइंड करना है तो ये values हैं minus 5 4 और minus 7 ये values आगी और बाकी जो दो column है वो as it is लिख देने हैं 2, 1, 4, 3, minus 3, 7 अब हमने जैसे determinant फाइंड किया था determinant की value निकालने के लिए जिस तरह solve किया था same उसी तरह हम dx को find करने के लिए solve कर लेंगे तो first number first column first row के इलावा जो वाइंड के लिख लेंगे 1, 4, minus 3, 7, minus 2 अच्छा ये जो minus आता है ये पामुला का minus है यहां से value से हमने minus नहीं लिया यहां पर minus second value के साथ minus ही आता है तो 2 लिया है तो ये 2 बला column row और 2 बला column के लावा जो values हैं वो लिख लेंगे which is 4, minus 7, minus 3, 7 plus 3 3 है तो ये row ये column इसके लावा सारे values 4, minus 7, 1, 4 इसको solve कर लेंगे तो dx की value हमारे पास आ जाएगी minus 40 dx की value आगे इसी तरह हम dy और dz की value भी फाइंड कर लेते हैं अब हमने जैसे dx की value फाइंड की थी इसी तरह dy और dz की value फाइंड करेंगे तो dy की value फाइंड करने के लिए हमने जो second वाला column था y वाला उसमें हमने इक्वेशन में equal के बाद की value यहां पर एड कर दी और यह वाला column और यह वाला column सेम रहने दिया इसी तरह हमने dy की value नकाल दी जो कि हमारे पास 40 आगी और dz की value के लिए हमने जो z वाला column था last वाला उसमें एक्वेशन में equal की बाद की values एड कर दी और बाकी values सेम रखी और इसको solve किया तो dz की value आगी हमारे पास हमने values find करने थी x y और z की तो हमारे पास dx भी आगया था, dy भी आगया था, dz भी आगया था और d की value हम पेले find कर चुके थे तो हम जो फामुलाज में put करेंगे value तो x की value find करने के लिए हमारे पास जो फामुला था वो dx और d था, dx की value minus 40 थी, d की value 40 थी which is equal to minus 1 तो x की value आगी minus 1 for value of y, dy की value थी 40, d की value थी 40 which is equal to 1 तो y की value आगय 1 और for the value of z, dz की value थी minus 80 और d की value थी 40 which is equal to minus 2 तो x, y और z की value आगी minus 1, 1, minus 2 तो ये था क्रामर्स रूल, I hope it will help you, Allah Hafiz